जय हिंद दोस्तों, मैं आप लोगों को आज की Mumbai की पांच बड़ी खबरें बता देता हूं। पहली खबर तो ये है, और ये काफ़ी अहम खबर है, इन दिनों Electricity Scam बहुत हो रहे हैं। एक मैसेज आता है, वो मैसेज में या तो ये लिखा रहता है कि आपका पिछले महीने का बिल नहीं भरा गया है या आपका इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कट होने वाला है। तो इस तरीके का आपको मैसेज आता है और ये कहा जाता है कि एक नंबर पे कॉल कीजिए। वो नंबर पे जब आप कॉल करते हैं तो व्यक्ति अपने आप को महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का ऑफिसर बताता है। फिर वो आपसे कुछ करने के लिए कहता है, ऐप डाउनलोड करना वगैरह वगैरह, और फिर स्कैम हो जाता है। ऐसे कई केस भी सामने आए हैं। तो मैं आप सबसे अपील करूंगा कि आप इस तरीके के स्कैम से सावधान रहें। दूसरी खबर ये है कि एक 55 वर्षीय व्यक्ति ने Bombay High Court में खुद को मारने की कोशिश की है। उसकी हालत अभी ठीक ठाक है क्योंकि उसे सही टाइम पे ट्रीटमेंट मिल गई और वहाँ मौजूद लॉयर्स ने उसे रोक भी लिया था। वह व्यक्ति अपना प्रॉपर्टी डिस्प्यूट केस हार गया था और कहीं ना कहीं ऑर्डर पास होने के बाद उसने अपने आप को मारने की कोशिश की थी पेपर कटर नाइफ से। तीसरी खबर यह है कि आज SSC का यानी 10वीं का Result Announce हुआ और Mumbai का पासिंग परसेंटेज छियानवे दशमलव चौरानवे परसेंट रहा, यानी इतने परसेंट विद्यार्थी SSC में पास हुए Mumbai के। चौथी खबर यह है कि Mumbai में आज 2255 Corona Positive patient रिपोर्ट हुए हैं, 1954 Recover हुए हैं। तो अभी Mumbai का कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा 13,304 हो गया है। पांचवी खबर यह है कि पूर्व सांसद और कांग्रेस के गद्दावर नेता Milind Deora का एक ट्वीट काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने बीएमसी को यानी Mumbai की महानगर पालिका को एशिया की सबसे भ्रष्ट Civic Body होने का दावा किया था उन्होंने वो ट्वीट में। तो कहीं ना कहीं ये ट्वीट काफ़ी वायरल हो रहा है इन दिनों। तो दोस्तों ये है आज की यानी 17 जून 2022 की Mumbai के संबंध में पांच बड़ी खबरें। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूँगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.